एंसी टी राश्टी इस्तर पर बी एड कोर्स में बड़ा बदलाव करने जारी है जिसके चलते काफी सिक्षन सिल्स्थानों को बंद किया जा सकता है आज हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं कि आखिर बीड पाठिकरम में एंसीटी बदलाव करने क्यों जारी है और इसी के साथ ऐसा क्या कारण है जिससे कुछ सिक्षन सिल्स्थानों को बंद किया जा सकता है देश में टीचर और स्टुडेंट्स का यदि हम रेशो देखें तो एक अनुपात 28 है यानि हर 28 स्टुडेंट्स पर एक सिक्षक होना चाहिए इस अनुपात को बनाए रखने के लिए प्रतेक वर्ष 3 लाख प्रसिक्षित सिक्षकों की जरूरत है जिनकी सेवा औस्तन 30 साल तक रहे लेकिन वर्तमान प्रस्थिती कुछ और ही बया कर रही है हमारे देश में प्रतेक वर्ष 19 लाख अभ्यरती सिक्षक प्रसिक्षन संस्थानों में एड्मिशन ले रहे हैं यानि जितने सिक्षकों की जरूरत है उससे 16 लाख ज्यादा सिक्षक प्रसिक्षन संस्थानों में प्रसिक्षित किये जा रहे हैं यहां मांग से कहीं ज़्यादा सप्लाई हो रही है लेकिन ज़्यादा वक्त तक ऐसा खेल नहीं चलेगा बीड की सिक्षा में चल रहे हैं इस तरह कि प्रबंद किये मेरेजिमेंट अर्थात जो ये खामी चल रही है उसको दूर करने के लिए NCTE कई कड़े फैसले लेने जा रही है इसका सीधा अशर बीड करने वाले जो परिक्षारति हैं उन पर देखा जा सकता है तो NCTE क्या फैसले लाने जा रही है यदि हम इसकी चर्चा करें तो एक रिपोर्ट के मुताबिक NCTE अद्दक सत्वीर बेदी ने बताया है कि साल 2009 में जब से सिक्षा का अधिकार RTE कानून लागू हुआ है तब से देश में सिक्षकों की मांग बढ़ती ही जा रही है खुलने लगे और सिक्षकों की गुणवत्ता में गिरावट आने लगी इस पर नियंतरन करने के लिए NCTE जल्दी कुछ नई चीज़ें लागू करने जा रही है NCTE वीर्ड में प्रवेश के लिए एक All India लेवल एंट्रेस एक्जाम की योजना बना रही है इससे हम राश्त्री इस्तर पर एक समान पैमाने पर अभ्यर्थियों का आंकलन कर शकेंगे ऐसे स्टुडेंट चुन कर आ सकेंगे जिन में एक बहतर सिक्षक बनने की काबलियत हो यह परिक्षा जरूरी भी है और इसे जल्द लागू भी किया जा सकता है यदि NCTE ऐसे कड़े फैसले लेती है तो इसका आशर क्या बी-एड संस्तानों पर पड़ेगा और क्या कुछ बी-एड संस्तानों को बंद किया जा सकता है NCT अद्दक्ष शत्वीर बेदी ने एक इंटर्वी के दोरान यह भी कहा है कि ऐसे प्रशिक्षन संस्तान जो उचित गुणवत्ता देने या खुद को बहतर बनाने में ऐशफल होते हैं तो NCT ही उन्हें बंद कर शकता है ठीक उसी तरह जैसे All India Counseling for Teacher Education AICT अपने संस्तानों के साथ करता है Counseling विसे में भी B.A.C. शुरू करने की तयारी में है यह कोर्स एक साल का रखा जाएगा इसके तहत अभियर्थियों को स्कूल स्टुडेंट्स के मानसिक स्वास्त का ख्याल रखने का प्रसिक्षन भी दिया जाएगा इसकूलों में कांसलर की बढ़ती मांग को देखते हुए कांसलिंग ने यह कोर्स शुरू करने का फैसला लिया है इसी के साथ सिक्षकों को इस नियम के तोर पर विदेश भेजे जाने की भी योजना है एंसिटी अध्यक सित्बीर वेदी ने बताया कि एंसिटी सिक्षकों को विदेश के स्कूलों में पढ़ाने लायक बनाने के तरीकों पर भी फोकस कर रहा है ऐसा इसलिए क्योंकि अलग-अलग देशों में ऐसे कई ग्लोबल स्कूल है जिने भारतिये सिक्षकों की जरूरत है खास तोर पर यदि हम देखें तो गणित, अंग्रेजी और विज्ञान जैसे विशियों के लिए इनकी ज्यादा मांग है तो इस प्रकार से NCD BA कोर्स के में एक नया फैसला, कड़ा फैसला ले शक्ती है इस ऐसा करने पर सिक्षकों की गुणवत्ता में तो सुधार आई गाई साथ ही जो सिक्षन संस्ताम बे लगाम कती से खूलते जा रहें उन पर भी नकेल कसी जा सकेगी तो ऐसे में हम उम्मीद कर सकते हैं कि भारतिय समाज को ग्रामीन इस्तर पर, सहरी इस्तर पर बच्चों को सिक्षा देने के लिए अच्छे सिक्षक उपलब्द हो सकेंगे तो आज के इस वीडियो में खास तोर पर आपके लिए बीड प्रिश्क्षन आर्थियों के लिए या जो बीड कर चुके हैं ऐसे प्रिश्क्षन आर्थियों के लिए विसेश योजना NCT के द्वारा लाई जा रही है यही आज इस वीडियो में बताने का उद्दिश था यदि आप इसी प्रिकार बीड बीस्टिसी या सभी प्रिकार के प्रतियों गिता परिक्षाओं से संबंदित तमाम जानकारी समय पर पाना चाहते हैं तो लगाता जुड़े रहे ग्यांदर अरसोली चैनल के शाथ में और चैनल पर पहले बार विजिट कर रहे हैं तो इस प्रकार की प्रतेक भी अपडेट्स आप से मिस्ट नहीं हो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब आवस्चे कर लें आज के इस पार्ट में इतना ही नमस्कार